हाई गाईज कैसे हैं आप लोग तो आज हम जा रहे हैं पूने से महा बलेश्वर तो आपको रोड ट्रिप दिखाते हैं बीच में थोड़ा सा घाट का रोड दिखाएंगे अभी सुबह के पांच बजने वाले हैं और बस हम थोड़ी देर में निकलने वाले हैं पैकिंग बीच में वाई आता है वहां रुकने का प्लान नहीं है उसके बाद पंचगनी आता है तो पंचगनी में एक कुछ फ्लैट टेबल टॉप लैंड है वहां जाएंगे उसके बाद फिर पार्सी पॉइंट है वहां जाना है फिर मैप्रो गार्डन जाएंगे and then we'll check into our hotel ठीक है तो चलिए देखते हैं कैसा रहता है ट्रिफ this is the toll 95 rupees one side 145 rupees return तो ये शेर्वल पाँचे हैं around 64 kilometers from my place okay so this is the ghat section starting around 79 kilometers from our start and the time is 647 a.m and ghat starts do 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 कर दो रहा है कि वे भूप कर दोपकेली दोपकेल वारी शीजा पोपकेली तो तो पूपकेली कि अच्छिए तो पोपकेली है ए्योट प्रापन्नेर गार resonance अवेर टापने onsीड मेरे एक राष्टान और沒有 88 किलोमेटर दीने, इस राष्टाना के टाष्टाज बीडियन motion था जतESTा बेंक डाष् elsे राष्टारोग बीड ये। इसे आफ बस इट बस जो को वाब सिर्वाइ य ऑन्स रहोड प्रतापकर बस्छानी को वाब बस्ट जिए को हुआए निए जो डिए जो को बस्ट बस्ट टूएह बस्टूएर खरोगण तो हम लोग महाबलेश्वर जा रहे हैं अभी हमने मुंबई बैंगलोर हाइवे जो है वहाँ से राइट टर्न लिया है वाई की तरफ को तो अभी वाई आने वाला है वाई के बाद पंचगनी पंचगनी के बाद महाबलेश्वर पंचगनी हम लोग थोड़ा सा रुकने वाले हैं हमारा होटल माबलेश्वर से थोड़ा सा पहले ही है तो विल स्पेंड सम टाइम इन पंचगनी पंचगनी में हम लोग आज वो एक टेबल टॉप करके जगह है इस लाइक हिल उसको पूरा जैसे उपर से पूरा एकदम फ्लै सी पॉइंट है वहां से नीचे जो रिवर जाती है क्रेश्णा रिवर शकाव weव आता है उस मेंधाет भों ढम नाम नाम या धूम ढम जो भी नम ए तो उस और इस अच्छा विव आता है मिने सुना है तो भो देखेंगे and then we'll spend some time in Mepro Garden, we'll eat something there and then we'll check in to our hotel, so expected to check in around 1 o'clock right now, अभी time हो रहा है, सुभह के साड़े साथ बजे है और हम अपने घर से 97, 97 किलोमेटर आ चुके है और अभी Google अंटी बता रही है कि तीस मिनट और लगेगा हमें पहुंचने में हम पहले टेबल टॉप जा रहे है यहां से 17 किलोमेटर और है, तो अभी घाट शुरू हुआ नहीं है वो थोड़ा सा जो शिरपूर के बाद जो घाट आता है वो घाट अभी क्रॉस किया है लेकिन अभी महाबलेश और पंचगनी वाला घाट अभी शुरू नहीं हुआ है तो अभी थोड़ देर में शुरू होगा तो यह घाट शुरू हो गया है यहां से रोड डबल रोड है अगर कहीं पार्किंग मिलती है यहां पर तो मैं थोड़ा सा ट्रूम फुटेज में भी मैं दिखाता हूँ यह घाट कैसा दिखता है बट पार्किंग मिलेगी सेफ पार्किंग अगर कोई मिलेगी तो भी फोसिबल है अज़ खोसितों मिलेगी PM हघा ट्रेज को सेफ तो नहीं जो को शुटेज मीजर को भी झाल से तक्वया कुटेज कि खिर नहीं कुटेजरह मिलेगी ट मिलेगी फोसितों मिलेगी का कुटेज च्त्वित भी मिलेगी है इस प्रिस्ट पंचगनी काफी ग्रीन अरिया है कि जैसे बरसातों में ग्रीन होता है वैसा भी इस महीने में नहीं है, this is the November month and today is 19th of November, तो दिवाली के बाद का समय है, पेडवेड ग्रीन है लेकिन पहाड जैसे बरसातों में इस तरह गी एक्स्ट्रीम ग्रीनरी दिखती है, वैटनेस इन ग्रीनरी जैसा दिखता है, वैसा नहीं है, but still okay, so we are in पंच गणी, now हमें यहां से left turn लेना है, in 300 meters, turn left at Shavaji Choke on to Tableland Road, okay, तो Google Madam ने बोलाया कि आगे से left लेना है, Tableland Road के लिए, जो हमको Tableland लेकी जाएगा, आएगां कि लिए बाओार काम नेज़, ञकए यजमा थास से प्राइगा भी लेक कि लेकाम है,rás प्राइखव देखता है,